हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे डेंगू फीवर के बारे में। यहाँ पर हम जानेंगे डेंगू फीवर के कौन-कौन से सिम्टम्स देखने को मिलते हैं और डेंगू फीवर में कौन-कौन से टेस्ट कराए जाते हैं और वह कौन सी सिचुएशन होती है जब हमको पेशेंट को प्लेटलेट्स लगानी पड़ती हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। डेंगू के केस में बुखार मतलब कि फीवर के साथ साथ कौन-कौन से सिम्टम्स मतलब के लक्षण देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर आई पेन मतलब कि आँख के पीछे की तरफ यहाँ पर दर्द महसूस होता है, मांसपेशियों में दर्द मतलब कि मसल पेन और बोन पेन, हड्डियों का दर्द और जॉइंट्स मतलब कि जोड़ों का दर्द, साथ ही साथ हेडेक, सर दर्द, नोजिया और वोमिटिंग। नोजिया मतलब कि उल्टी की फीलिंग आना और वोमिटिंग मतलब कि उल्टी आना, और शरीर पे लाल रंग के चकत्ते का बन जाना मतलब कि रेड रैशेस। तो ये हुए कुछ डेंगू के सिम्टम्स। अब यहाँ पर जान लेते हैं डेंगू में कौन-कौन से टेस्ट कराए जाते हैं। तो सबसे पहला test N S one antigen test. जैसे ही देखिए किसी पेशेंट को बुखार की फीलिंग होती है तो डेंगू की सिचुएशन में शुरुआत में एन एस वन एंटीजन का लेवल बढ़ा हुआ होता है। एन एस वन का लेवल धीरे धीरे देखिए कम होता जाता है। एन एस वन का लेवल छः दिन के बाद कम हो जाता है। वैसे ही यहाँ पर आई जी एम और आई जी जी एंटीबॉडीज़, आई जी एम का लेवल पहले सप्ताह में अपने पीक पर पहुँच जाता है और एक सप्ताह के बाद आई जी एम का लेवल धीरे-धीरे घटने लगता है। वैसे ही आई जी जी एंटीबॉडी ये एक सप्ताह के बाद इस टाइप से देखिए इसका लेवल बढ़ता जाता है। डेंगू फीवर के शुरुआत में एन एस वन एंटीजन और आई जी एम एंटीबॉडी ये दोनों पॉजिटिव आते हैं। N S one antigen test के बाद यहाँ दूसरा टेस्ट कराना होता है L F T test. L F T मतलब कि liver function test. Dengue situation में एस जी ओ टी और एस जी पी टी का लेवल बढ़ा हुआ देखने को मिलता है। इसके बाद करानी होती है सी बी सी रिपोर्ट। यहाँ पर थ्रोम्बोसाइटोपिनिया का केस देखने को मिलता है। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया मतलब कि प्लेटलेट्स का अमाउंट कम होना। यहाँ पर पेशेंट के ब्लड में प्लेटलेट्स का काउंट कम हो जाता है और साथ ही साथ टी एल सी, टी एल सी मतलब कि टोटल डब्ल्यू बी सी मतलब कि मोनोसाइट, इस्नोफिल, बेसोफिल, लिम्फोसाइट और न्यूट्रोफिल्स, इन सभी का यहाँ पर नंबर कम हो जाता है, मतलब कि टोटल ल्यूकोसाइट काउंट कम हो जाता है। जैसे कि हम यहाँ पर रिपोर्ट में देख पा रहे हैं, यहाँ पर टी एल सी का लेवल देखिए कम हो जाता है, प्लेटलेट्स काउंट भी कम हो जाता है, S G O T, S G P T का लेवल बढ़ जाता है।
अगर सीबीसी रिपोर्ट में प्लेटलेट्स काउंट बीस हज़ार से कम देखने को मिलता है तो इसको हम सीवियर थ्रोम्बोसाइटोपिनिया का केस कंसीडर करते हैं। इस केस में पेशेंट की बॉडी पर लाल रंग के चकत्ते बन जाते हैं या मसूड़ों से खून आना शुरू हो जाता है या पेशेंट की नाक से खून आना शुरू हो सकता है। तो बीस हज़ार से कम अगर प्लेटलेट्स किसी पेशेंट की हैं तो यहाँ पर पेशेंट को प्लेटलेट्स चढ़ाना पड़ सकता है। अगर पेशेंट की प्लेटलेट्स काउंट दस हज़ार होती हैं तो इस केस में पेशेंट को प्लेटलेट्स लगाना ज़रूरी हो जाता है।